हैं कि कांग्रेस और आगे बढ़े, पश्चिम बंगाल में फले फूले?
देखिए, एक चीज होता है, कांग्रेस ऐसा एक पॉलिटिकल पार्टी है जो हमेशा सोचता है जनता का हित कैसे होगा, पार्टी का हित और पार्टी वर्कर का हित और पार्टी जीतने का काम, ये कांग्रेस का सोच होता नहीं है। कांग्रेस का सोच होता है देश का झंडा आगे कैसे बढ़ पाएंगे, मजबूती से देश का जो अर्थनैतिक व्यवस्था, देश का बेरोजगारी हटाने का जो काम, देश का एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट, देश का जो बिजनेसमैन है अच्छा तरीका से उसको डेवलपमेंट कैसे हो सकता है, एज ए होल कांग्रेस का सोच हिंदुस्तान का आगे बढ़ने का और हिंदुस्तान का मजबूती से उसका हर चीज को आगे ले जाने का काम। इसका कारण कांग्रेस सोचता है देश का बारे में, कांग्रेस पार्टी का बारे में सोचता नहीं है। पार्टी का बारे में सोचता तो हिंदुस्तान में कांग्रेस हमेशा राज करती। कांग्रेस सोचता है हिंदुस्तान का जो हमारा संविधान, वो संविधान हर इंसान उसको मान के चले। संविधान का मुताबिक देश का हर इंसान उसमें उनका देश का अंदर में उनका संविधान में जो जो चीज है उसको आगे बढ़ाने का काम करें। उसका अंदर में मेरे को जब पीसीसी प्रेसिडेंट बनाया, all India Congress committee Mallikarjun Kharge ji, Jannayak Rahul ji, हमारा सबका नेता Sonia ji, like a mother of the all workers and Congress का हर चीज में जो अच्छा बुरा जो कांग्रेस का स्थिति में सोनिया जी का जो कंट्रीब्यूशन है, उनका जो सोच इसका कारण मेरे को जो प्रेसिडेंट बनाया, मैं सोचता हूं बंगाल का प्रेसिडेंट कोई एक छोटा चीज नहीं है। हिंदुस्तान का आबादी का एट, एट परसेंट जो जनता बंगाल में होता है, उनका रिप्रेजेंटेटिव, उनका मुखिया मीन्स मैं Shubhankar Sarkar प्रदेश कांग्रेस का सभापति, ये मेरा जो वर्कर, जो कार्यकर्ता, जो हमारा बुजुर्ग, जो वरिष्ठ, ये छोड़ के मेरा आवाज ये होगा, ये आवाज क्रांतिकारी, ये आवाज आने वाला दिन में बंगाल का हर जनता का पास ये धरती का ऊपर खड़ा होके आसमान का नीचे मैं एक ही बात बोल सकता हूं, कांग्रेस आने वाला दिन में उसका पार्टी को, कांग्रेस पार्टी को मजबूती से हर मोहल्ला में, हर गली में, हर ब्लॉक में, हर हमारा जो एरिया में हम लोग अच्छा से ऑर्गेनाइजेशन बना के बंगाल का जनता को ये सोचने के लिए बताऊंगा कि देखिए आप लोग कांग्रेस को बहुत लाइक करते हो, एक प्रॉब्लम आपका है कि कोई ना कोई कारण से आप लोग अभी कांग्रेस का साथ जो सहयोग आपका पास से कांग्रेस को नहीं मिल रहा है।
देखा गया कई सालों से कांग्रेस और लोगों के बीच में काफी कम्युनिकेशन गैप रहा है, कांग्रेस के कार्यकर्ता लोगों तक नहीं पहुंच पाए, एक्टिव नहीं रहे। तो आप इन कांग्रेस कार्यकर्ताओं को और पब्लिक के बीच कनेक्शन कैसे जोड़ें?
ये कम्युनिकेशन गैप हमारा बूथ और हमारा जो एकदम ब्लॉक स्तर है उसमें जो हमारा कम्युनिकेशन गैप था, आने वाला दिन में हम चाहता है कि ये हर बूथ में, हर हमारा पंचायत में, हर हमारा ब्लॉक में, इधर से कांग्रेस पीसीसी तक जो कार्यकर्ता है उसका अंदर में एक कम्युनिकेशन जो रिलेशनशिप उसको मजबूती से इसको रख के आने वाला दिन में एक ही बात बंगाल का जनता को हम लोग बोलने के लिए कोशिश करेंगे कि देखिए कांग्रेस पार्टी को आप लोग मानेंगे, कांग्रेस पार्टी को आप लोग सपोर्ट देंगे, कांग्रेस चुनाव में जीतेंगे।
बंगाल का कोई जनता को बाहर में जाना नहीं पड़ेगा। जो बेकारी है, जो अनएम्प्लॉयमेंट यूथ है, उनको बाहर में नौकरी करने जाना नहीं पड़ेगा, क्यों? कांग्रेस का राज होगा तो इंडस्ट्री बनेगा, काम का एरिया बनेगा, इधर अच्छा से कंप्यूटर सेक्टर बनेगा, एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट होगा। आने वाला दिन में बंगाल का जो agriculture, education, rationing and health का जो इतना बुरा स्थिति हो गया, मेरा ख्याल से कांग्रेस का जो टाइम था, हर ब्लॉक में एक ब्लॉक हॉस्पिटल होता था, उसको ब्लॉक स्वास्थ्य केंद्र बताया जाता था। अभी हर ब्लॉक में एक ब्लॉक हेल्थ सेंटर है, बट काम करने वाला नहीं है। तो हिंदुस्तान का अंदर में कांग्रेस जब मुसीबत में है, देश मुसीबत में है, तो बंगाल में कांग्रेस नहीं है। एक इंडस्ट्री आप दिखाइए, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी राज किया बंगाल में, मेरे को एक नया इंडस्ट्री बंगाल में दिखाइए, आप दिखा नहीं सकता। तो मैं as a PCC president Bengal का जनता को मैं ये आश्वासन देना चाहता हूं, एक बार कांग्रेस को आप लोग सपोर्ट देके देखिए, वो सपोर्ट कैसा है, वोट में जिताइए, जिताने का काम नहीं, ये सपोर्ट है कांग्रेस आगे बढ़ेगा, कांग्रेस का चुनाव में जीतने का पोजीशन आप लोग बनाएंगे। कौन बनाएंगे? जनता बनाएंगे। हमारा वर्कर कांग्रेस को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे जिताने के लिए, जनता जिताएगा।
जनता तक जाने के लिए आपका संगठन होना चाहिए दादा, संगठन नहीं है।
सर आपको मैं आपको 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 नहीं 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 आपको आज मैं बता रहा हूं, बहुत दिन से बहुत दिन से संगठन हमारा
आठ आठ साल पहले आप मेन ऑपोजिशन पार्टी थे, आज धरातल पर चले आए। कोई रोड मैप तो आपका होगा दादा, शिथिल हो
थोड़ा वीक है, बट आपको सोचना चाहिए बंगाल का जनता क्यों कांग्रेस को पसंद नहीं कर रहा है।
तो आपका एक्टिविटीज नहीं है, पार्टी का कोई ये नहीं है।
नहीं, एक बाइनरी पॉलिटिक्स शुरुआत हुआ, एक मार्केटिंग पॉलिटिक्स शुरुआत हुआ, एक ऐसा विपणन हमारा अंदर में है जो विपणन का माध्यम से आप देखिए जो पीपल जो सोच रहा है, जो सोच के उन्होंने उनका वोट कास्ट कर रहे हैं, बस उनका जो ख्वाब था, जो ख्वाब के लिए उन्होंने टीएमसी को लेके आए थे, जो ख्वाब के लिए उन्होंने भाजपा को लेके आए, ये ख्वाब बंगाल का जनता को नहीं आज मिल रहा है।
तो आने वाला दिन में बंगाल का जनता को क्या सोचना है? हमारा कांग्रेस का जो वर्कर, उन्होंने बताएँगे कांग्रेस अच्छा पॉलिटिकल पार्टी है। ये बात हमारा वर्कर बताएँगे। आपने जो बात बताएँगे, ऑर्गेनाइजेशन को मजबूती से आगे बढ़ाना चाहिए। ऑर्गेनाइजेशन जरूर एक इंपॉर्टेंट चीज है, बट एक एटमॉस्फेयर, जो एटमॉस्फेयर जनता तैयार करता है। पॉलिटिकल पार्टी नारा देता है, जुलूस निकालता है, बोलते हैं, सब कुछ है, बट तैयार करने वाला जो सुन रहा है, जिसका पास ये राइट है, किसका पास राइट है? बंगाल का जनता का, उनको वोट देने का राइट है। इतना करप्शन हो रहा है, ये करप्शन का अंदर में आप भी देख रहे हो, मैं भी देख रहा हूं। इतना मैं इंट्रोडक्शन क्यों किया? आप देख रहे हो करप्शन हो रहा है, भाई साहब देख रहा है करप्शन हो रहा है, सब लोग देख रहा है, एजेंसी भी काम कर रहा है, क्या हो रहा है, पनिशमेंट क्यों नहीं हो रहा है? तो जनता क्या सोचेगा? जे करप्शन होने का बाद भाई तो पनिशमेंट नहीं हो रहा है, तो करप्शन करके कोई मेरा प्रॉब्लम नहीं है, करप्शन होगा फिर जेल जाएगा, जेल से निकल के आ जाएगा। तो एजेंसी जो है वो छानबीन कैसे कर रहा है, जिसका बारे में करप्शन का आरोप है वो निकल के आ जाता है। इसलिए मैं बोल रहा हूं जे बंगाल का जनता ये सब देख रहा है, उसको सोचना चाहिए जे किसको उन्होंने चॉइस किया है। हमारा तरफ से, पार्टी का तरफ से ऑर्गेनाइजेशन वीक है, हम मानते हैं, हमारा वोट का परसेंटेज कम है, हम लोग एक्सेप्ट किया है, हम लोग असेंबली में जीरो है, एक्सेप्टेड है, बट जनता तो वोट कास्ट किया, वोट दिया। तो जनता जब वोट देने का बाद जो वोटर है, ये वोटर तो देख रहा है हर चीज, उन्होंने तो कांग्रेस को वोट नहीं दिया। ठीक है, कांग्रेस वीक है, कांग्रेस का लीडरशिप ठीक नहीं है, वर्कर ठीक नहीं है, मैं हर चीज मान लिया, बट जनता जिसको वोट डाला, जिन्होंने क्षमता में है, स्टेट में है और सेंटर में है, आपको मैं एक क्वेश्चन कर रहा हूं, मेरा एक जानकारी जानकारी के लिए मैं पूछ रहा हूं। आपने बोल रहे हो जो कांग्रेस का आने वाला दिन में क्या होगा, कांग्रेस ये बात को सामने रख के बताएँगे जे बंगाल का जनता सबसे सोच ज्यादा है, ये बंगाल का जनता जिसको चुना है, इतना करप्शन, इतना बंगाल का अंदर में इतना इंसिडेंट है, आरजीकर हुआ, रेशन हुआ, एजुकेशन हुआ, हेल्थ सेक्टर में हुआ, नतीजा क्या है? आरोपी जेल में जाता है, जेल से निकाल के आ जाता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी किसका है? बताएगा एजेंसी का, सेंट्रल गवर्नमेंट का है, स्टेट गवर्नमेंट का है, एडमिनिस्ट्रेशन का है। किसी को आप सोचो जे इसका कारण ये लोग ठीक से केस नहीं बनाया, ये लोग ठीक से काम कुछ नहीं कर रहा है। बट बंगाल का जनता को मैं पूछना चाहता हूं, इसका बाद आपने आपका इंपॉर्टेंट जो वोट, आपका राइट कहां आपने देंगे? ठीक है, हम लोग वीक है, किस लिए वीक है? आपका सपोर्ट मेरा नहीं मिल रहा है इसलिए वीक है। आप मेरे को सपोर्ट दे देते तो मैं ताकत बन जाता।
सर, आपकी कहीं ना कहीं कांग्रेस की कमजोरी के कारण कांग्रेस की पार्टी के अंदर खासकर पश्चिम बंगाल में लॉबी भी एक वजह रही है। तो जो लॉबी, जो डिफरेंट लॉबीज है, इसको खत्म करने के लिए एज ए नेता आप क्या करें? तभी शायद कहीं कांग्रेस मजबूत हो पाएगी।
देखिए, मैं प्रेसिडेंट बनने के बाद एक चीज बोल रहा हूं, बट जो रिपोर्टर, जो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया, ये लोग का पसंद एक ही है, अरे वीक तो मैं हूं, माने I am accepting this thing जे कांग्रेस वीक है,
दूर करने
बट हम लोग सड़क पर है।
लेकिन दादा पार्टी के इनर क्लास को कैसे आप ठीक करेंगे?
हम ये इनर क्लास मानता नहीं हूं, इसलिए मानता नहीं हूं। हर पॉलिटिकल पार्टी का अंदर में एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है। डेमोक्रेसी जब होगा तब कोई बात लेके डिबेट होगा, वो बात बाहर में आ जाएगा। सोशल मीडिया का आज पूरा हर चीज बाहर में आता है, इसमें मैं चिंतित नहीं हूं। आप लोग एक एंगल से मेरे को पूछ रहे हो, मैं आप लोग को दूसरी एंगल से पूछना चाहता हूं। आप मेरे को बताइए, बंगाल का जनता इतना सब देख रहा है, कांग्रेस का राज भी देखा, इतना इंडस्ट्री जो बंगाल में हुआ था, ये इंडस्ट्री किसका समय हुआ? कांग्रेस जब से वीक हुआ उसका बाद से इंडस्ट्री, आज ये स्टॉक चेकिंग तो होना चाहिए। As a newly appointed president मैंने ये अपील करना चाहता हूं बंगाल का जनता का सामने, जरूर हमारा कमियां है, हमारा ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ाना चाहिए, बूथ और पंचायत में हमारा ऑर्गेनाइजेशन को आरो मजबूती से लेके जाना चाहिए। बट जनता जब जाग जाएगा, कोई ऑर्गेनाइजेशन कुछ नहीं लगेगा।
सर रूलिंग पार्टी के कुछ स्कीम्स है खासकर महिलाओं को लेकर। इसकी वजह से रूलिंग पार्टी को वोट्स भी बहुत मिलते हैं। दो हज़ार छब्बीस में आपकी पार्टी की क्या स्ट्रेटेजी होगी? स्कीम्स के खिलाफ या फिर किसी स्कीम को काटने के लिए? लोग आपका।
देखिए, हमेशा जो बंगाल का अंदर में अभी एक एक इंसिडेंट बाहर में आ रहा है, उसका खिलाफ में कांग्रेस पार्टी सड़क पर उतार के हर चीज में इसका प्रोटेस्ट में काम कर रहा है, काम करते रहेगा जब तक ये करप्शन ना बंद हो और ये हमारा चलता रहेगा, कोई ऐसा बात नहीं है। मैं दूसरी बात बोल रहा हूं, as a newly appointed president मेरा फर्स्ट काम होगा पार्टी को रिवैम्प रिबिल्ड करना, एक तो काम है। बट मैं सोचता हूं रिवैम्प रिबिल्ड आप जितना भी करें, बंगाल का जनता जब तक नहीं सोचेगा जे बंगाल में कांग्रेस का राज में, हमारा राज में भी गलत काम कुछ नहीं हुआ हुआ, बट जनता को कंपेयर करना चाहिए जे कांग्रेस का राज में क्या हुआ, लेफ्ट का राज में क्या हुआ और टीएमसी का राज में क्या हो रहा है, और भाजपा सेंटर में आने का बाद उनको जो सपोर्ट मिला है बंगाल से, वो लोग क्या कर रहे हैं। ये तीनों और ये सब चीज का कंपैरिजन नहीं होगा तब हमारा ऑर्गेनाइजेशन भी बढ़ जाएगा। मैं बताता हूं, ध्यान से सुनिए। आज अनुब्रत मंडल बाहर आ गया, किस लिए बाहर आया आप भी जानते हो, सब लोग जानता है क्या हुआ क्या नहीं हुआ। एजेंसी क्या काम कर रहा था, सेंट्रल एजेंसी, स्टेट एजेंसी, तो कानून का ऊपर तो जनता का विश्वास होना चाहिए, अभी तक है। फिर इतना करप्शन आप भी सोच रहे हो, मैं भी सोच रहा हूं, सब लोग आंखों में देख रहा है, फिर भी ये चलता रहेगा। तो जो लोग वोट डाल रहा है इनको तो ज्यादा सोचना चाहिए। छोड़ दिए कांग्रेस वीक हो गया, कांग्रेस को वोट डालना नहीं है, बट बंगाल का जनता को मैं बताऊंगा आने वाला दिन में क्या होगा।
गठबंधन का राजनीति है। क्या सोचते हैं आप गठबंधन को लेकर अगर आने वाले इलेक्शन में?
आने वाले बाई इलेक्शन भी है कहीं।
बाई इलेक्शन भी है, ये हो सकता है टीएमसी वो भी आपका इंडिया अलायंस में है, लेफ्ट भी आपका इंडिया अलायंस में है।
क्या फैसला लेंगे? इस पर
इंडिया इंडिया अलायंस है, कांग्रेस का door and window is open. India alliance का पार्टनर जो है वो एक साथ में लड़ना चाहता है, लड़े। 2024 पार्लियामेंट इलेक्शन में हमारा इंडिया पार्टनर हमारा साथ एक साथ में मिलके हम दोनों लड़े, left and Congress, TMC individual लड़े, प्रॉब्लम कुछ नहीं है। ये जो इंडिया अलायंस बना था, ये सेंट्रल गवर्नमेंट में जो तानाशाही चल रहा है, ये तानाशाही का विरोध में अलग अलग political party, different their political agenda, different line, ये सब एक साथ में हुआ था। इसलिए हुआ था जे हिंदुस्तान में जो तानाशाही चल रहा है इसका विरोध में हम लोग को आवाज उठाना चाहिए। बट इंडिविजुअली जो एक एक स्टेट अलग है, उनका पॉलिटिकल कंपल्सन भी अलग है। ये कंपल्सन के अंदर में टीएमसी बंगाल में राज कर रहा है, टीएमसी एजुकेशन का अंदर में जो करप्शन अभी बाहर में आया, अंदर में क्या है वो पता नहीं है। टीएमसी का जो रेशन घोटाला में जो चीज बाहर में आया, जो हेल्थ सेक्टर में आया, तो इसका विरोध में बंगाल का जनता का जो आवाज, जो सेंटिमेंट, उसको लेके तो पॉलिटिकल पार्टी को आगे बढ़ना चाहिए। कांग्रेस भी वही काम कर रहा है
एक आखिरी सवाल कि बहुत से कांग्रेसी वर्कर और नेता जो है नए लीडरशिप का इंतजार में घर में बैठे हुए उन लोगों को क्या कहेंगे?
नया लीडरशिप के लिए।
घर में बैठे होते आप नए लीडर।
ये बहुत से लोग नाराज थे जो इससे पहले जो लीडरशिप थे वो लोग एक्टिव नहीं थे, घर में बैठे हुए थे, खामोशी थे, कांग्रेस का पतन देख रहे थे। अभी एक नया लीडरशिप आया, नए किसी पर आप आए हैं, उनको क्या मैसेज देंगे?
देखिए, मैं एक चीज बताता हूं, लीडर ये मैं इतना सोचता नहीं हूं। लीडर होता है जनता का बीच से, कोई पॉलिटिकल पार्टी कोई नेता बना देता नहीं है। मैं हमेशा कांग्रेस जब से शुरुआत हुआ था, उसका जर्नी स्टार्ट हुआ था, तब से कांग्रेस एक चीज को हमेशा ध्यान में रखा, जनता, इंसान, वो कैसे अच्छा रहेगा, उसका आवाज क्या है, उसका साथ देना है। कांग्रेस का इंडिविजुअल कोई अलग चीज नहीं है। Betterment of the people Congress सोचा है हमेशा। तो आज मेरे को आज बताइए, बंगाल ऐसा एक स्टेट है, इंडिपेंडेंटली इधर से कोई जीतता नहीं है, एक पॉलिटिकल एफिलिएशन जरूरत होता है। ध्यान से सोचिए, बात यही है, मेरे को प्रेसिडेंट बना दिया, कांग्रेस बहुत जोर से आगे बढ़ेगा ऐसा नहीं है। जनता मेरे को स्वीकार करेगा, जनता कांग्रेस पार्टी को काल एक्सेप्ट करेगा।
तब किसी को पीछे घूम के देखने का जरूरत नहीं है। सबसे ज्यादा सफर कौन कर रहा है बंगाल में? जनता ही कर रहा है। बाहर में नौकरी करने के लिए किसको जाना पड़ता है? यूथ को। तो कांग्रेस का सोच क्या होगा? कांग्रेस का सोच होगा बंगाल में इंडस्ट्री बने, अनएम्प्लॉयमेंट को आगे जितना भी कोशिश करना है जे अनएम्प्लॉयमेंट को हटाने का। मेरे को आज बताइए, यंग जनरेशन जो घर में है, जो कांग्रेस करना चाहता है, आपने बोला जे वो लोग घर में बैठा है। देखिए, किसी के लिए कोई घर में बैठता नहीं है। मैं सबको आह्वान करूंगा, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी में जो लोग हैं उनको भी मैं, मेरा मांग रहेगा कि आप लोग आइए। कांग्रेस ऐसा एक झंडा है जिसका नीचे खड़ा होके आप हर चीज में आप प्रोटेस्ट कर सकते हो। हमारा पार्टी के अंदर में कोई भी अच्छा काम नहीं होगा वो भी प्रोटेस्ट होता है। कोई कोई उसको बोलता है डिसिप्लिन नहीं है, बट मैं सोचता हूं ये ज्यादा डेमोक्रेसी है। हमारा पार्टी के अंदर में डेमोक्रेसी नहीं होगा तो बाहर का डेमोक्रेसी के बारे में मैं कैसे बोल सकता हूं। इसलिए मेरा कोई खराब काम होगा जरूर मेरा पार्टी के अंदर से कोई आवाज उठाएगा, मैं उसको वार्मली एक्सेप्ट करेगा। एक दूसरी बात, आप लोग जो जर्नलिस्ट कम्युनिटी, जो संवाद माध्यम, ये तो संविधान का सबसे ताकत वाला चीज है। Pen is mightier than sword, now boom is mightier than sword. हमको बताइए जे आने वाला दिन में जो चीज सारा जगह में चल रहा है, सेंटर एंड स्टेट, आप राहुल गांधी को कोई बात पूछेंगे, Shubhankar Sarkar को पूछेंगे, हमको तो कोई चीफ मिनिस्टर नहीं बनाया, राहुल गांधी को तो प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाया। आप राहुल गांधी को ये बात पूछेंगे जो आप अपोजिशन लीडर, आपको मैं ये बात पूछ रहा हूं, आप क्वेश्चन करिए। Rahul Gandhi voice of the downtrodden people, voice of the sufferer people, इसलिए ही तो जनता राहुल गांधी को अपोजिशन लीडर का रिकॉग्नाइजेशन दिया। Now he is the opposition leader in our parliament. आज वो पार्टी का बंगाल का मुखिया मेरे को बनाया, मेरा काम क्या होगा? पहला मैं हमारा जो वर्कर है उनको बताएंगे, आप खुद आपका ताकत को मजबूती से आगे बढ़ाइए, संगठन को आगे बढ़ाइए। संगठन बढ़ेगा जरूर, जो लोग खिलाफ में काम कर रहे हैं उसका विरोध में मैं आवाज उठा सकता है। साथ साथ में मैं बंगाल का जनता का सामने जो वोटर है और इंसान है उनका सामने बताऊंगा, आपने तो हर पॉलिटिकल पार्टी को देख लिया, आपने कांग्रेस को देखा, लेफ्ट को देखा, आपने टीएमसी को देखा, आपने भाजपा को देखा, आपने कंपेयर कीजिए। जो कांग्रेस जब होता है इंसान घर में आराम से सोता है, कांग्रेस जब होता है हिंदुस्तान आगे बढ़ता है। हिंदुस्तान आगे बढ़ेगा, बंगाल हिंदुस्तान के अंदर में बंगाल भी आगे बढ़ेगा। जितना इंडस्ट्री हुआ है, ये सॉल्ट लेक जो आप देख रहे हो, ये कांग्रेस का समय नया कोई सिटी, कोई चीज मेरे को दिखा दीजिए, इलेक्ट्रिसिटी कोई हर चीज में। तो मैं कांग्रेस का मुखिया हूं, मैं हमेशा सोचता हूं जे I want to be the and my party Congress party मुखिया बने बंगाल का आम जनता का। और जनता सोचे जे हमारा मुखिया कांग्रेस पार्टी है, Shubhankar Sarkar नहीं है, हमारा एक वर्कर नहीं है, कांग्रेस पार्टी का आवाज उसके लिए हमेशा रहेगा। ये काम करने के लिए मैं, हमारा जो प्रेसिडेंट अधीर चौधरी जी था, उनका बाद ये काम आगे बढ़ाने का मेरा काम होगा।
बहुत बहुत बहुत।